Facebook started Guruji.
हम्म, आचार्य जी आप स्टार्ट कीजिए।
जी। धन्वंतरि समारंभां जीवकाचार्य मध्यमाम् अस्मदाचार्य पर्यन्तां वंदे गुरु परंपराम। अभी हम संस्कृत का जो वर्ग है उसमें सीख रहे हैं कुछ। सबसे पहली शुरुआत होती है वर्णों से, अक्षर से। अक्षर, ये अक्षर तक पहुंचने का सबसे अच्छा मार्ग होता है, ऐसा बताया गया है संस्कृत सुभाषितों में। अक्षर से ही यात्रा शुरू होती है, तो हम अक्षर को जितना अच्छी तरह से समझ लेंगे उतना ही अच्छी तरह से हम भाषा को सीख पाएंगे, भाषा को समझ पाएंगे। और भारतीय संस्कृति को समझने के लिए सबसे उपयुक्त कोई भाषा है तो वो है संस्कृत भाषा। संस्कृत भाषा जीवन से जुड़ी है, तो संस्कृत यदि हम नहीं सीखते हैं तो बहुत कुछ जीवन के अंश हमसे बाकी अनछुए रह जाते हैं। इसलिए संस्कृत केवल किसी को उपयोगी है इसलिए नहीं सीख, संस्कृत एक हमारी राष्ट्रभाषा कह सकते हैं, ऐसी भाषा है, इसलिए उसको सीखना बहुत ही आवश्यक है, उसका भविष्य भी है। तो ये बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से, बहुत ही अच्छी ढंग से उसको निबद्ध किया गया है पाणिनीय अष्टाध्यायी में। तो आज हम थोड़ा थोड़ा देखते जाएंगे। ये वर्ग यदि आप, मैं कहता हूं कि आप अटेंड करेंगे तो मैं प्रयत्न करूंगा कि बहुत ही अच्छी तरह से उसको मैं समझाने का प्रयत्न करूंगा अपनी तरफ से। आप मेहनत करिए तो आसानी से आप सीख सकते हैं उसको। तो सबसे पहले मैंने बताया था, वो स्लाइड सामने है आपके, मूल शब्द और विभक्ति को जोड़ने से पद बनता है। तो हमने देखा था कि एक जो अक्षर होता है उसका समूह है जो कोई अर्थ को बताता है, उसको हम कहते हैं पद। जैसे राम, श्याम, जैसे इंग्लिश में उसको कहते हैं नाउन। वो नाउन भी हो सकता है, प्रोनाउन भी हो सकता है, एडजेक्टिव भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। और एक होता है वर्ब, अर्थात क्रियापद। तो जैसे इंग्लिश में आपको मैं समझाता हूं तो इंग्लिश में इजी है, पार्ट ऑफ स्पीच जिसको कहते हैं हम, उसी तरह से संस्कृत में भी अलग अलग विभाग है। उसमें हम केवल दो विभाग देखेंगे आज, एक होता है पद और एक होता है क्रियापद। क्रियापद को दे अलग कर दे, कोई भी वाक्य में क्रियापद होगा जो कोई क्रिया को दिखा बताता होगा, तो उसको आप एक अलग रख दे तो बाकी के सब पदों में ले सकते हैं, पद कह सकते हैं उसको। आसानी से आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा, पद और क्रियापद।
तो पद और क्रियापद की ये इजी डेफिनेशन, ये व्याख्या आपने समझ ली। पद और क्रियापद। पद होता है और राम, श्याम, गांव, ये सभी पद है। जा रहा हूं, आ रहा हूं, खा रहा हूं, जा, ये सभी क्रियापद है, ये क्रियापद है। आप समझ गएंगे ये वर्ब। तो संस्कृत में इस तरह से वाक्य बनता है। वाक्य में पद मिलेंगे और बाकी में क्या मिलेंगे, क्रियापद। तो आप इजी उसको समझ सकते हैं इसमें क्रियापद क्या है। तो क्रियापद ज्यादातर उसमें एक आप ध्यान रखें कि क्रियापद ज्यादातर किस तरह के होंगे, ती तह अंति वाले होंगे, सी थ थ वाले होंगे, मी बस मस वाले होंगे। जैसे मैं उदाहरण देता हूं, गच्छति, गच्छतः, गच्छन्ति, गच्छसि, गच्छतः, इस तरह से क्रियापद होंगे। गच्छति अर्थात जा रहा है। आज मैं दूसरा एक विषय ले लेता हूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है वो। जैसे सिंगुलर और प्लूरल इंग्लिश में होता है, एक वचन और बहुवचन, और प्रायः सभी भारतीय भाषाओं में ये दो ही वचन है। एक वचन होता है, एक को जब दिखाना हो तब हम एक वचन का उपयोग करते हैं, और एक से ज्यादा को दिखाना हो तब हम बहुवचन का उपयोग करते हैं। ये हिंदी में भी ऐसा है और भारतीय भाषाओं में भी ऐसा ही है, इंग्लिश में भी ऐसा है। केवल एक संस्कृत है और एक अरबी भाषा है। अरबी भाषा में भी संस्कृत से लिया गया है। वो दो भाषा केवल वर्ल्ड की ऐसी है जिसमें द्विवचन। अच्छा, द्विवचन अर्थात क्या है? मतलब एक, दो और दो से ज्यादा, दो से ज्यादा जितना भी हो उसको हम कहते हैं बहु। इसलिए भगवान ने गीता में बताया, बहूनाम जन्मनामन्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते। ज्ञान होने के बाद बहुनाम जन्म नामन्ते, बहु जन्म लेने हैं। बहु अर्थात मिनिमम तीन, मैक्सिमम तीन करोड़ तीन अबज कितने भी हो सकते हैं। तो संस्कृत में तीन वाक्य आप याद रखिए, एक तो एक है, एक द्वि है और एक बहु है। एक, द्वि, बहु। द्वि को बहु नहीं कहेंगे, दो को दो कहेंगे। बहु मतलब मिनिमम तीन, तो मिनिमम तीन इसको कहेंगे बहु, और तीन से लेकर तीन करोड़ तीन अबज तक हम बहु कहेंगे, उसको कहेंगे बहुवचन, प्लूरल। तो संस्कृत और अरबी दो ही भाषा ऐसी है जिसमें एक वचन है, द्विवचन है और बहुवचन है। पहली बार संस्कृत में ये वचनों का प्रयोग किया गया। बहुत ही आसानी होती है भाषा के प्रयोगों को जब द्विवचन उसमें होता है, एक अलग ही पार्ट हो जाता है उसका। तो संस्कृत में ये है, तो ये एक हमने सीखा आज, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। ये समझ गया होगा सबने। तो ये एक हो गया। अब जैसे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ये तीन वचन है संस्कृत भाषा में।
अब हम आगे देखेंगे कि अलग-अलग पदों की बात बताई और क्रियापद की बात बताई। पद की बात बताई, क्रियापद की बात बताई। पद क्या है? तो गांव, राम, जो हम जिसको नाउन कहते हैं, जिसको प्रोनाउन कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं, वो सारे पद में है। लेकिन एक वर्ब अलग है जो क्रिया को दिखाता है, उसको हम अभी क्रियापद कहेंगे। आप समझ गए होंगे ये कंसेप्ट। अब सीधा ही, अब मैं धीरे धीरे आपको बताता जाता हूं। जैसे संस्कृत में कितने व्यंजन हमने देखे थे? तैतीस व्यंजन देखे थे। क ख ग घ ग, च छ झ झ ञ, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर स्लाइड पर आप देख सकते हैं, पहला ही वर्ग है वो क वर्ग है। आप देख सकते हैं स्लाइड पर क वर्ग, उसमें पांच है, क ख ग घ ग। आप जो अंत में देख रहे हैं उसका उच्चारण ग होता है, ग। आप समझ गए, उसको अनुनासिक कहते हैं। संस्कृत में वर्ड दो जगह से कोई भी अक्षर निकलता है, एक तो मुख से निकलता है, एक नासिका से निकलता है, नाक से निकलता है। आपका मुंह बंद हो जाए तो भी नाक से कुछ अक्षर निकल सकते हैं। कोई कोई लोगों को एक रोग होता है जिसमें वो लोग नाक से बोलते हैं, क्योंकि उसकी ध्वनि का जो पवन है वो नाक से आता है। तो हम देखते हैं कोई कोई लोगों का ऐसी आदत भी होती है, ऐसा रोग भी होता है। उसके ठीक करने के लिए नस्य भी आयुर्वेद में बताया है, बहुत सारी औषधियां भी बताई। आज हम देखेंगे कि कोई कोई का स्वाभाविक रीत से, जो स्वाभाविक रीत से उच्चारण होता है वो नाक से होता है। जैसे ङ वो नाक से होता है, जैसे ञ नाक से होता है, जैसे ण नाक से होता है, जैसे न नाक से होता है, म नाक से होता है। तो अंतिम जो आप रो देख रहे हैं, लास्ट वाली खड़ी, मतलब ऐसे खड़ी, तो ये रो जो होती है वो अनुनासिक उसको कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? अनुनासिक। क्यों अनुनासिक कहते हैं उसको? क्योंकि उसका उच्चारण मुंह के से तो होता ही है, नासिका से भी होता है। अनु इसलिए रखा है बाद में नासिका से, केवल नासिका से नहीं होता है, मुंह से भी होता है, नासिका से भी होता है, इसलिए उसको अनुनासिक कहते हैं। वो आप प्रैक्टिस करिए, समझ जाएंगे। आप याद रखिए, म आपको नाक से निकलना चाहिए, मुंह के साथ साथ नाक में, नाक से निकलना चाहिए, न नाक से निकलना चाहिए और ण नाक से निकलना चाहिए, मुंह के साथ साथ नाक से निकलना चाहिए। फिर हम देखेंगे क ख ग घ ग, च छ ज ज़ ञ, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म।
समझ लिया आपने ये बहुत ही अच्छी तरह से, इसको आप समझ सकते हैं, बहुत आसान है। आप देखिए उसमें लिखा है क वर्ग कंठ्य, कंठ्य अर्थात यहाँ से निकलता है, कंठ से निकलता है। तालव्य अर्थात तालु से निकलता है। मूर्धन्य अर्थात मूर्धा से निकलता है। दंत्य अर्थात दांत को जब जीभ लगती है तब निकलता है। औष्ठ्य अर्थात होठ जब मिल जाते हैं तब। तो ये 25 व्यंजन देखे हमने, देखे 25 व्यंजन। अब आगे देखते हैं य र ल व, हमने देखा था उसमें य र ल व, य र ल व, वो भी हमने देखे कि य र ल व कहाँ से निकलता है। तो य जो है वो कहाँ से निकला, तो तालु से निकला। ऊपर आपको आपने लिखा है तालव्य, तालु से निकला। च जहां पर बोले और वहां जीभ को ले जाए तो वो य निकलेगा, तालव्य य। फिर र, र देखिए कहाँ आपकी जीभ जा रही है र बोलने पर, र र तो ऊपर खड़ी होकर जा रही है जीभ, आप देख सकते हैं र, तो वो मूर्धा पे जीभ लगती है तो निकलता है, तो वो मूर्धन्य कहा र। आप देख सकते हैं उसको जहां पर ट निकलता है, जहां जीभ लगाकर वहीं से र निकलता है। फिर आप देख सकते हैं य र देख लिया, ल, ल देखिए आप ऑब्जर्व करिए ल कहाँ से निकलता है, तो आप देखेंगे कि तालु दांत में जब जीभ लगती है तब ल निकलता है, ल ल ल। देखिए आपकी जीभ दांत पर लग रही है, आपको पता भी नहीं है लेकिन आपकी जीभ दांत पर लग रही है। आप देखिए ल ल ल, त बोलिए, थ बोलिए, द बोलिए और ल बोलिए, सभी एक जगह से निकलता है। तो ये हो गया दंत्य। फिर व, व आप देखिए वो थोड़े से स्पर्श होंगे, थोड़े से व व, देखिए थोड़े होठ इकट्ठे होंगे तो व निकलेगा। आप समझ गए आसानी से, तो उसको हमने कहा ओष्ठ्य। फिर श, आपको जो पहला श दिख रहा है वो तालव्य है, आप देख सकते हैं श, च बोले और वहीं पर आपकी जीभ जाएगी तो श ऐसा आएगा। फिर जहां र बोले थे उसी के नीचे श है, आप देखेंगे जहां से र निकला था आप ऑब्जर्व करिए, वहीं से आप जीभ ले जाएंगे तो श निकलेगा, श श, वो श वो है। और जहां ल निकला था दांत से, दांत को जीभ लगी तब, और उसके बाद हम अभी स का देख रहे हैं तो ल आप बोलकर देखिए कहाँ जीभ जा रही है और स देखिए, स स।
और आगे ह, ह, आप देखिए ह कहाँ से आ रहा है, अ अ, वो आप देखेंगे कंठ से आ रहा है, अ अ अ, कंठ से आ रहा है। आप देखेंगे ह ह। फिर मैंने कल बताया था क्ष है वो संयुक्त है, क और श मिलकर बनता है। पहला क लिया और श कौन सा लिया, दूसरे नंबर का। आप देख सकते हैं मूर्धन्य जो लिखा है, हम अभी यहाँ पर प जैसा लिखा है वो श, और उसके पहले क, क मतलब पहला अल्फाबेट, क और श मिल गया तो क्ष बन गया। त्र कैसे बना, सिंपल है, त और र मिल गया त्र बन गया। ज्ञ कैसे बन गया, सिंपल है, ज और उसी के लाइन में अंतिम जो ञ है, दूसरी रो का लास्ट, मतलब पहले से जो दूसरा वाला है उसको अनुनासिक कहते हैं, वो मिल जाने से ञ मिल जाने से ज्ञ बना, ज्ञानम। तो कोई लोग उसको ज्ञानम ऐसा भी कहते हैं और कोई ज्ञानम ऐसा भी कहते हैं, दोनों सही, दोनों की उच्चारण की अपनी अपनी परंपरा है। तो ये ज्ञानम भी कहा जाता है, नासिका से बोला जाता है, और ज्ञानम ऐसा भी जाता है, दोनों ठीक है। समझ गए आप लोग, ये समझ में आया होगा आपको। थोड़ा उसमें ऊपर थोड़ा आप प्रयत्न करिए, वो सब आपको वर्णाक्षर बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएंगे, कोई तकलीफ नहीं होगी। आप ये बोल रहे हैं, केवल हम प्रयत्न करेंगे कि शुद्ध बोले। शुद्ध बोलना बहुत ही आवश्यक है। हम स्तोत्र का, मंत्र का, श्लोकों का पाठ करते हैं तो शुद्ध होना बहुत ही आवश्यक है। इसलिए पतंजलि मुनि ने हमारे पर बहुत ही उपकार किया है, क्योंकि उन्होंने ही चरक बनकर चरक संहिता लिखी तो शरीर के रोगों को दूर किया, वाणी के रोगों को दूर करने के लिए, वाणी को शुद्ध करने के लिए उन्होंने व्या-, पाणिनीय व्याकरण के ऊपर महाभाष्य लिखा, पातंजल महाभाष्य, और चित्त के रोगों को दूर करने के लिए उन्होंने योग दर्शन की रचना की। तो इसलिए पाणिनि, हम पतंजलि मुनि को ये कहते हैं, योगेन चित्तस्य पदेन वाचाम मलम शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोत्तम प्रवरम मुनीनाम पतंजलिन प्रांजलिरान्नतोस्मि। अर्थात ऐसे पतंजलि मुनि ने इसके ऊपर बहुत काम किया है। तो ये संस्कृत को समझने के लिए आसान है वर्णमाला। बालकों को पहले से ही ये सिखाए तो बालकों को सोचना, विचार करना आएगा, सूक्ष्मता आएगी विचारों में कि कितना एक एक अक्षर पर ध्यान रखा है ऋषि मुनि ने। तो ये एक भाषा कोई भी सीखनी बाद में आसान हो जाती है बालक के लिए, पहले वो यदि संस्कृत सीख लेता है। तो ये 33 व्यंजनों की बात यहाँ पर पूरी होती है। 33 व्यंजन का मैंने फिर से रिवीजन करा दिया आज, फिर से पुनरावृत्ति हो गई हमारी। अब आगे आ, हम्म, दूसरे स्वर की बात हम जो बता रहे थे, तो स्वर, तो ये व्यंजन जो होते हैं वो एक साथ हम बोल नहीं सकते। जैसे सिखाने के लिए हमने य र ल व ऐसा बोला, लेकिन जब उसका हमको प्रॉपर कोई नाम में बताना होता है तब उसके लिए स्वर जरूरी होता है। आपको पता है स्वर बहुत ही जरूरी होता है। कोई भी नाम कुछ भी हम जब व्यवहार में प्रयोग करते हैं तब अकेला व्यंजन चलता नहीं है, उसको स्वर चाहिए ही चाहिए। तो व्यवहार में आ, उसको लाने के लिए स्वर चाहिए। कितने स्वर है तो हमने कल देखा था, अ ई उ, स्वर की कहिए, स्वर की स्लाइड करें, अ ई उ मतलब अ ई उ रु ऋ ए ऐ ओ औ, ये मुख्य नौ स्वर है। आप याद रखिएगा, मुख्य नौ स्वर है अ ई उ ऋ ऋ ए ओ ऐ औ। इसमें से हमको एक यहाँ पर उपयोग में नहीं आएगा, वो है ऋ। तो चार, पहले ही रो का चार है, एक दो तीन चार, और दूसरे चार मतलब नीचे के चार ए ऐ ओ औ, ये हमारे रोज के रोज प्रयोग में आते हैं आठ। दूसरा जो है वो कभी साहित्य में वेद में आता है, अभी तो वो नहीं आता है। तो ये नौ स्वर देखे हम, तो ये एक हमने देखा ये स्वर है, इसका प्रयोग व्यंजन के साथ होता है तो एक पूरा का पूरा एक शब्द बन जाता है। जैसे राम, तो आप सिंपली उसको बता सकते हैं र प्लस आ प्लस म प्लस अ, तो इसको कहना है राम। राम कहेंगे केवल तो म में अ नहीं रहेगा तो ये गलत हो जाएगा, तो राम, क्योंकि अंत में म है, वो म से ज्वाइंट हुआ है इसलिए पूरा म बन गया, नहीं तो म ऐसा आधा बनता। आपको पता है क्योंकि म व्यंजन है, उसके साथ जब अ मिलता है तब होता है म, उसके साथ आ मिल गया तो बन गया मा, उसके साथ छोटी ई मिल गई तो हो गया मी, उसके साथ बड़ी ई मिल गई तो हो गई मी। आपको समझ में आ गया होगा ये कंसेप्ट पूरा। स्व व्यंजन में जब स्वर मिल जाता है तब वो पूरा बन जाता है, तब हम उसका उपयोग कर सकते हैं पूरा। तो राम, कृष्ण, ये सभी में स्वर है। तो इसका हम पहले जैसे मैथमेटिक्स में करते इस तरह से कर सकते हैं कि राम लिखा है तो उसमें क्या क्या है, तो र है प्लस आ है प्लस म है प्लस अ है। अब देखिए आ है वो अ का सब टाइटल सब प्रकार में जाएगा वो, तो अ के तीन भेद होंगे। अ उसका एक मात्रिक उच्चार, द्विमात्रिक उच्चार करेंगे तो हो गया आ, तो ये अ का ही एक प्रकार हो गया। फिर ई बोले, ई का ही एक प्रकार हो गया ई।
आप समझ गए होंगे। ऊ का ही एक प्रकार हो गया ऊ, रू का तो ऐसे ही है, ए ओ ऐ औ ए ऐसे ही यूज होते हैं, इसलिए इसके दो प्रकार करने की जरूरत नहीं है। आप समझ गए होंगे। तो ये आसान है एकदम। अ आ ये दो का प्रयोग होता है व्यवहार में, ई ई ये दो प्रयोग होता है, उ ऊ ये प्रयोग होता है। ये आप देखिए, तो बार बार हमको ये बहुत सारे शब्द मिलेंगे जिसमें हम ये देख सकते हैं, हम ये जान सकते हैं। आप समझ गए, ये नौ मुख्य स्वर है। अब व्यंजन और स्वर हमने देखे, पिछले दो दिन से हम देख रहे हैं, वो आज हमने देख लिए कि ये व्यंजन और स्वर मिलकर पूरा का पूरा एक शब्द बनाता है। तो हमने राम शब्द बना, कृष्ण शब्द बना, फिर कोई भी आप शब्द ले लीजिए, सीता शब्द बन गया, दशरथ शब्द बन गया, वृंदा शब्द बन गया, राज शब्द बन गया। तो ये शब्द है सारे, आप समझ सकते हैं ये शब्द है। अब आप आसानी से आप देखिए, राम क्या क्या है इसमें, कितने अक्षर है, तो पहले तो र है, वो व्यंजन है, प्लस आ है वो स्वर है, प्लस म है वो व्यंजन है, प्लस अ है वो स्वर है। आप देख सकते हैं इसको आसानी से। मैं कल इसकी स्लाइड भी रखूंगा ताकि आप ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें और उसको आप समझ जाए यहाँ ये शब्द है। तो आप देखेंगे सिंपल र प्लस आ प्लस म प्लस अ, तो हो गया राम। आप देखेंगे पहले व्यंजन आएगा बाद में स्वर आएगा, पहले व्यंजन बाद में स्वर, या तो ऐसा भी हो सकता है केवल स्वर भी हो सकता है, जैसे अंकित ऐसा नाम लिखा, अमर ऐसा नाम लिखा, तो स्वर से शुरू हुआ, अ से शुरू हुआ, अ प्लस म प्लस अ प्लस र प्लस अ, अमर। तो ये अ से स्वर से शुरू हुआ, लेकिन बीच में व्यंजन आया, फिर स्वर आया, फिर व्यंजन आया, फिर स्वर आया। तो सभी शब्दों में ऐसा होगा, व्यंजन आएगा, स्वर आएगा, व्यंजन आएगा, स्वर आएगा, और ये पूर्ण होगा एक शब्द। तो ये हमने आज देखा। ऐसे अनेक शब्दों को आप देख सकते हैं, जैसे हरि ही लिखा तो ह हुआ प्लस अ प्लस र प्लस छोटी ई, ये देखना है छोटी ई है वहां पर। यदि उसी स्थान पर हम नदी ऐसा लिखते तो न होता, प्लस अ होता, प्लस द होता, प्लस बड़ी ई होती। आप समझ गए। तो अब इसको क्या कहेंगे, तो अंत में जो होता है वो वो शब्द को पहचान बनाता है। जैसे राम शब्द कैसा है तो अंत में अ है, आगे नहीं देखना है, अंत में क्या है वो देखना है। जैसे हम देखते हैं कि अंत में कौन खड़ा रहता है, पहला तो हमारे साथ तो बहुत लोग आते हैं, लेकिन अंत तक कौन खड़ा रहता है वो सही होता है ना। थोड़े दिन तो सब लोग साथ में होते हैं, लेकिन अंत में कौन रहता है। इसलिए हम विद्या को धन, उत्तम धन मानते हैं। विद्या धनम सर्वधन प्रधानम ऐसा कहते हैं। क्यों ऐसा कहते हैं? क्योंकि विद्या इस जन्म में हम लेते हैं, आगे के जन्म में भी उसके संस्कार रहते हैं और वही हमको काम आती है। तो हम जो विद्या प्राप्त करते हैं वो हमारे जन्मों जन्मों तक हमारे मन के ऊपर उसके संस्कार रहते हैं। मानो आपने अभी पत्ता खेला, वीडियो गेम खेला, या तीन पत्ती खेली, या यूट्यूब का कोई वीडियो देखा फालतू का, माधुरी दीक्षित का, तो ये सभी जो आप करते हैं वो अभी भी काम नहीं आता है, बाद में भी काम नहीं आता है, आपकी चेतना को बिगाड़ता है, मन को बिगाड़ता है। हम जो कोई अच्छी चीज सीखते हैं तो हम ये स्थूल से सूक्ष्म में जाते हैं, हम मन तक अभी जाएंगे क्योंकि ये मन की बात आएगी, चित्त की बात आएगी। हम अंतर आत्मा तक जाने का प्रयत्न करेंगे। संस्कृत भाषा ऐसी है जो हमको आत्मा तक पहुंचाती है। तो ये क्योंकि वो अंदर से निकलती, इंग्लिश भाषा आप देखेंगे अबोव नेक निकलती, यहाँ से ज्यादा से ज्यादा शब्द यहाँ से निकलेंगे, आप देखेंगे तो वो आप देखेंगे कि इसमें फॉर्मेलिटीज ज्यादा होती। संस्कृत भाषा ये वो मंत्र वगैरह है या श्लोक है वो नाभि से अंदर से निकलेंगे, तो वो अंदर तक हमको पहुंचा सकते हैं। उसका एक अलग भाषा का विज्ञान है, वो भी मैं प्रयत्न करूंगा कि उसकी बात हम थोड़ी थोड़ी लेंगे अध्यात्म की। तो रोज थोड़ा समय ऐसी पवित्र भाषा को, ऐसी उत्तम भाषा को सीखने के लिए दीजिए। तो हमारा सौभाग्य है कि ऐसी भाषा सीखने का हमको अवसर मिला है, तो वो पूरे की पूरी उसके स्ट्रक्चर को, उसकी महत्ता को जानी। तो हम देख रहे थे कि ये सीधी साध अंत में कौन सा है, तो अंत में राम लिखा तो अंत में अ है, अ है ना, र है प्लस आ है प्लस म है प्लस अ है, तो इसको हम कहेंगे अकारांत। क्या कहेंगे? अकारांत, अ जिसके अंत में है ऐसा ये शब्द है। फिर हरि लिया तो ह प्लस अ प्लस र प्लस ई, तो इसको क्या कहेंगे? ई अंत में है तो इकारांत। अब संस्कृत में तीन लिंग होते हैं, जेंडर जिसको हम लौकिक भाषा में कहते हैं, ऐसे तीन है। एक पुल्लिंग है, एक स्त्रीलिंग है और एक नपुंसकलिंग। संस्कृत में पुरुषों के नाम पुल्लिंग शब्द पर होते हैं, स्त्रियों के नाम ज्यादातर स्त्रीलिंग शब्दों पर होते हैं, होने चाहिए। नपुंसकलिंग की बात हम नहीं करते हैं अभी। तो ये तीन लिंग सालों से होता है, आ रहे हैं। तीसरा भी एक लिंग है जिसको एक आ, हम नपुंसकलिंग अभी ऐसा कहेंगे।
तो ये हमने आज देखा कि स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, ये तीन जेंडर, तीन लिंग है। अब हमको देखना है उसका अर्थ जिस तरह से होगा उसी तरह से उसका लिंग होगा। प्रायः शब्द अलग है और उसका अर्थ अलग है, वो मैंने पहले दिखा दिया था। ये हम शब्द की बात कर रहे हैं, तो राम शब्द की बात कर रहे थे। तो राम शब्द आपने सबने देख लिया, र प्लस आ प्लस म प्लस अ, तो राम। अब ये किसका नाम है? तो पुरुष का नाम है, राम कोई पुरुष है, तो ये हो गया पुल्लिंग शब्द। ज्यादातर ऐसा होगा, मैं बता रहा हूं, लेकिन इसमें अपवाद भी होगा। तो राम ये पुल्लिंग शब्द है, अकारांत पुल्लिंग शब्द है। तो आपको कभी भी ऐसा सुनने को मिले अकारांत पुल्लिंग शब्द, तो ये राम, श्याम, कृष्ण, ये सभी अकारांत पुल्लिंग है। आप सबके नाम देखेंगे तो एंड में अ आएगा। जैसे राजेश्वर जी, मतलब राजेश्वर जी नहीं होता है संस्कृत में, मानवाचक जी नहीं है। संस्कृत में जब आप उसको अंदर से भाव से बुलाते हैं तो ओ वो आप राजेश्वर कहेंगे तो भी ठीक है, लेकिन अभी ऐसा व्यवहार नहीं है। संस्कृत में ऐसा भाई जी ऐसा नहीं आता है। जैसे राम को संबोधन सीता करती है तो वो राम ही कहती थी, उसमें ऐसा नहीं कहती राम जी, ऐसा नहीं कहती थी वो। तो राम ये जी वाला संस्कृत में कंसेप्ट नहीं है, उसके पीछे कुछ लगाने की जरूरत नहीं है, वो बहुमानवाचक ही शब्द होते हैं। तो ये आ, आ, राम, राजेश्वर, मेहुल, ये सभी शब्द जो है, ये मयंक, ये सभी शब्द जो है, प्रशांत, श्याम, आप जितने भी देखेंगे वो प्रायः अ अंत में आया होगा, अ अंत में होगा, वो ज्यादातर होंगे। फिर कहीं कहीं हरि, रवि, ये सभी होते, शनि, ये सभी इकारांत होते हैं। छोटी ई पीछे आती है, छोटी आती है। रवि, शनि, हरि, कवि, ये सभी क्या है? ये भी पुल्लिंग शब्द है, लेकिन ये इकारांत पुल्लिंग है। अभी कोई कह रहा है कि संस्कृत के वाक्य भी जोड़े, अवश्य जोड़ूंगा, लोग बहुत नए नए हैं तो धीरे धीरे उसको समझता जाएगा, तो मैं एक एक वाक्य संस्कृत का भी बोलता जाऊं। तो ये आप इतना आपने समझ लिया, पहले अक्षरों का विज्ञान, अक्षरों का पहचान समझ लिया आपने, व्यंजन को समझा, स्वर को समझा, और ये व्यंजन और स्वर से बने हुए शब्द को समझा। हमने आज एक शब्द दिखा दिखाया राम, श्याम, ये हमने देखा आज। तो इसको कहते हैं अकारांत पुल्लिंग शब्द, वो पुल्लिंग है इसलिए। अब स्त्रीलिंग में ज्यादातर क्या देखेंगे? स्त्रीलिंग में ज्यादातर आकारांत होगा। स्त्रीलिंग में क्या होगा? आकारांत होगा। सीता, नीता, गीता, ये सभी स्त्रीलिंग शब्द है। उसमें अंत में क्या आया आप देख सकते हैं, अंत में क्या है उसमें आ, सीता, गीता, नीता, ये सभी क्या है?
आ, तो इसको कहेंगे आकारांत। और ये स्त्री के शब्द है, स्त्री को बताता है, तो ये स्त्रीलिंग है। सीता, नीता, गीता, वो अंत में आ है तो उसको कहेंगे आकारांत स्त्रीलिंग शब्द। फिर नपुंसकलिंग क्या है, नपुंसकलिंग शब्द कौन से है, तो हम नपुंसकलिंग शब्द भी देखेंगे। ज्यादातर इसमें म आएगा, क्या आएगा इसमें? म। ज्ञानम, ज्ञानम, पुस्तकम, म आया, पुस्तकम, ज्ञानम। ये अभी हमने देखा कि ये ज्यादातर वस्तुओं के नाम जो हम देखेंगे, व्यजनम मतलब पंखा होगा होता है, तो ज्यादातर, ऐसा नहीं है कि सबका नाम है, लेकिन ज्यादातर ज्ञानम, पुस्तकम, व्यजनम, ऐसे बहुत सारे जो शब्द होंगे जिसमें म एंड में आएगा, उसको हम क्या कहेंगे? नपुंसकलिंग शब्द। वो व्यवहार में आएगा। मूल शब्द तो ज्ञान ही है, ज्ञान वो अकारांती शब्द है, लेकिन जब हम उसका उपयोग करते हैं प्रथमा विभक्ति में तब ज्ञानम हो जाता है। तो ये हमने देखा नपुंसकलिंग, उसमें ज्यादातर म म म म एंड में आएगा। वो मैं एक बात कर रहा हूँ, अकारांत पुल्लिंग वालों में म हो जाएगा, इकारांत भी है बाद में, वो हम आगे देखेंगे। पहले ये दो शब्द देख ले, स्त्रीलिंग शब्द, पुल्लिंग शब्द और नपुंसकलिंग शब्द। ये तीन लिंग होते हैं। वचन भी तीन होते हैं। कितने वचन होते हैं? तीन वचन होते हैं। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। वचन भी देख लिया हमने, लिंग भी देख लिया। ये तीन लिंग है, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। वचन कितने हैं? एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। ये तो पहले हमको ये डिफाइन करना है कि हम किसकी बात कर रहे हैं। दूसरा ये होगा कि ये कितने लोगों की बात हो रही है, एक है, दो है या बहुत लोग है, तो ये पता चल जाएगा आपको। फिर अभी हमने लिंग देखा, वचन देखा, तो ये आपको शब्द, वर्ण ये सब पता चल जाएगा, पता चल गया होगा। नए लोग ये तो मैं फिर से बता देता हूँ, अक्षरों के समूह को जो कोई अर्थ का बोधित कर रहा हो उसको हम शब्द कहते हैं। वो अनेक प्रकार के शब्द होते हैं उसमें, उसको हम पद कहते हैं। शब्द या पद ये दोनों समानार्थी है, दोनों का एक ही मीनिंग है, दोनों का एक ही अर्थ। एक होता है क्रिया दिखाने वाला पद, उसको हम कहते हैं क्रियापद, जिसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं वर्ब। वो भी आपको पता चल जाएगा कि ये वर्ब है, क्योंकि उसकी पहचान होती है अलग से। अब हम देखते हैं कि ये शब्द, हमने अक्षरों देखा, अक्षरों को मिलकर शब्द बनता है और शब्दों को एक अलग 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 शब्द मिलकर एक वाक्य को, सेंटेंस को बनाते हैं।
आप समझ गए ये बात को कि अलग अलग शब्द बनकर वाक्य को बनाते हैं। अब शब्द एक होता है, उसका अर्थ होता है। जैसे मैं कोई शब्द बोल रहा हूं, ये आपको इसलिए समझ में आता है क्योंकि आपको उसका अर्थ अभी पता चलता है। जैसे मैं बोलता हूं कि सब आपको पता चलता है। तो ये आप ध्यान रखिए कि एक शब्द होता है, एक उसका मीनिंग होता है, अर्थ होता है। तो जितना ये दोनों का संबंध आपको पता चलेगा तो शब्द से आपको अर्थ पता चल जाएंगे। तो शब्द और अर्थ होता है, आप समझ गए वो। अब शब्दों में हम वाक्य में अनेक प्रकार के शब्दों का उपयोग करते हैं। उसमें एक क्रियापद होता है मिनिमम में, आप देखिए एक क्रियापद होगा ही कोई भी वाक्य में, तो वो क्रियापद को अलग रख दे और बाकी के कुछ शब्द होते हैं जिसको इंग्लिश इंग्लिश में पार्ट ऑफ स्पीच कहते हैं। वो जैसे कहते हैं कि एक नाउन होगा, एक प्रोनाउन होगा, एडजेक्टिव होगा, वर्ब होगा, एडवर्ब होगा, कंजक्शन होगा, ये ये सभी इंग्लिश में हम पढ़ते हैं तो आपको आसानी हो जाती है कि अच्छा ये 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 होगा। उसी तरह से संस्कृत में भी कुछ ऐसे शब्द होंगे बीच बीच में। वो शब्दों की हम बात करेंगे कि पहले तो एक क्रियापद होगा, वो हमने अलग कर दिया, तो अलग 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 शब्द होंगे। अब वो शब्द जो होगा उसके पीछे एक कुछ लगाया होगा, कोई अक्षर लगाया होगा, उसको हम कहेंगे विभक्ति। शब्द के पीछे जो लगती है, क्रियापद के पीछे नहीं, क्रियापद के पीछे नहीं लगेगी। क्रियापद को अलग कर दिया, वर्ब को अलग कर दिया, बाकी जो बचे हैं शब्द उसमें बहुत शब्दों के पीछे क्या लगी होती है, विभक्ति। ये भक्ति वाली विभक्ति नहीं है, आप याद रखिए, वो भक्ति अलग है और ये विभक्ति अलग है। तो ये विभक्ति अर्थात शब्दों के पीछे उसको रोल दिखाता है वो। जैसे मैं सिंपल इंग्लिश में बोलूं तो इंग्लिश में मैं बताऊं कि आई, फिर बोलूं मी, तो आई की दूसरी विभक्ति, द्वितीय विभक्ति क्या हुई, मी हुई। माई बोलता हूं तो माई क्या हुई, विभक्ति हुई, छठी विभक्ति हुई, षष्ठी विभक्ति हुई। तो आई, मी, माई, इंग्लिश में इतना ही होगा, बराबर। फिर मुझे ऐसा कहना होगा कि मेरे में, तो इंग्लिश में एक इन कहना पड़ेगा, इन मी, इन दिस। लेकिन संस्कृत में उसको कोई अलग से करने की जरूरत नहीं है, उसको एक ही विभक्ति का एक स्वरूप बता देंगे तो शब्द के पीछे एक लगता है, उसको विभक्ति कहते हैं। तो कल मैं इसका वर्ग लेने वाला हूं, अर्थात गुरुवार।
तो मैं पूरी विभक्ति आपको समझाऊंगा कि विभक्ति क्या होती है और उसको शब्द को आप कैसे पहचान सकते हैं वाक्य में। तो फिलहाल मैं अभी जो हुआ है उसका मैं फिर से एक बार आपको कह देता हूं ताकि आपको कठिनाई महसूस न हो और हम आगे बढ़ते जाए। पहले अक्षर होते हैं, वो तैतीस व्यंजन है, नौ स्वर है। आपको समझ में आ गया, तैतीस व्यंजन नौ स्वर, सिंपल है। तैतीस व्यंजन है, नौ स्वर है, वो दोनों मिलकर ही कोई शब्द बनाते हैं, अकेला अकेला शब्द नहीं बनाते हैं, दोनों मिल जाते हैं तो शब्द बनाते हैं। वो भी आपने समझ लिया। फिर हमने कहा कि ऐसे जो शब्द होते हैं वो सब मिलकर एक वाक्य बनाते हैं, सेंटेंस बनाते हैं, वो भी आपने समझ लिया। फिर हमने देखा कि कोई भी शब्दों के तीन लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, ये शब्द के होते हैं। जरूरी नहीं है ये अर्थ में हो, लेकिन ज्यादातर ऐसा होता है कि पुल्लिंग शब्द का पुल्लिंग अर्थ होगा नाम में केवल। स्त्रीलिंग शब्द होते हैं स्त्रीलिंग अर्थ को के लिए, नपुंसकलिंग शब्द ऐसे वस्तुओं के लिए या और किसी वस्तुओं के लिए क्या उपयोगी होगा, वो हम साधारणता से समझते हैं। तो पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, ये तीन प्रकार हो गया। वो लिंग शब्द के कौन से लिंग है वो पता चल जाएगा। आगे वचन, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन मैंने पहले बताया, हिंदी में केवल एक वचन है, बहुवचन है, लेकिन संस्कृत में एक वचन है, द्विवचन है और बहुवचन है। अब कोई भी क्रिया, कोई भी क्रिया, क्रिया आपको देखनी होगी कि इस वाक्य में क्रिया क्या है। क्रिया होगी ही, कोई ना कोई क्रिया होगी ही। वो क्रिया आपने देख ली, उसको अलग कर दिया, उसके बाद आपको सीधा का सीधा ढूंढना है और पदों में से कर्ता कौन है इसका, क्या कौन है, सब्जेक्ट, जिसको हम सब्जेक्ट कहते हैं इंग्लिश में, उसको संस्कृत में कर्ता बताया है, कर्ता कहा है। तो उसकी बात हम आगे लेने वाले हैं आगे के सेशन में कि कर्ता क्या है। तो कार्य जो करता है वो मुख्य होता है, तो वो पहले आता है, बाद में भी आ सकता है, लेकिन उसको ज्यादातर पहले लिखा जाता है, कहीं पर भी वो आ सकता है। तो कर्ता, कर्ता अर्थात कार्य करने वाला। जैसे मैं जा रहा हूं, तो जा कौन रहा है, मैं जा रहा हूं, तो मैं ही कार्य करता हूं, तो मैं, तो अहम, वो हो गया कर्ता। आप समझ गए, ठीक है। अब आ, हमने देखा कि एक क्रिया होगी, वो क्रिया को एक करने वाला होगा, वो करने वाले का नाम होगा कर्ता। कर्ता शब्द ही इस तरह से बना है कि कार्य को जो करता है उसके लिए उसको नाम कर्ता। करोति इति, मतलब जो करता है उसको कर्ता कहते हैं। आप समझ गए कर्ता? तो मैं जा रहा हूं, उसमें कर्ता कौन हुआ? मैं हुआ। मैं पढ़ा रहा हूं, कौन करता हुआ? मैं हुआ। वह जा रहा है, कौन करता हुआ? वह हुआ। तुम खा रहे हो, कौन करता हुआ? तुम हुए। आप समझ गए? तो वाक्य में सिंपल है। आपको इंग्लिश में भी आप पढ़े होंगे कुछ, लेकिन वो सब्जेक्ट जो इंग्लिश में आता है उसको हम क्या कहते हैं? कर्ता कहते हैं। तो कभी कभी उसको ने लगाकर भी बोला जाता है, जैसे उसने किया, उसने पढ़ा, उसने दिया, मैंने किया। हाँ, तो मैं के लिए संस्कृत में अहम होता है, अहम, क्योंकि वो ईगो का पूरा सवाल है, मैं। तो ये अह, मैं है, तुम हो, वो है, वो सभी कर्ता के रूप है। जैसे हम यहाँ पर बताते हैं तो अब वह जा रहा है, मैं जा रहा हूँ, तुम जा रहे हो, तुम खा रहे हो, मैं खा रहा हूँ, वह खा रहा है, वो सभी में मैं खा रहा हूँ, मैं करता हो गया, वह खा रहा है, वो करता हो गया, तुम खा रहे हो, तुम करता हो गया, आप समझ गए। ऐसे अनेक वाक्य आप बता सकते हैं। अब आ, मैं बहुत इसके बारे में बताने वाला हूँ, संस्कृत का पूरा व्याकरण का स्ट्रक्चर, इसके लिए कौन सा पुरुष प्रथम आएगा, कौन सा बाद में आएगा, किस तरह से आएगा, किस तरह से नहीं आएगा, कैसे हो सकता है, वो सब मैं पढ़ाने वाला हूँ। आप थोड़ा कोई भी प्रश्न है तो आप अपने मन में अभी रखिए, आगे मैं उसको पढ़ाता जाऊंगा, ठीक है। आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, कोई तकलीफ नहीं होगी। तो ये एक हो गया बिल्कुल सिंपल। कर्ता की बात हमने देखी, कर्ता उसको हिंदी में ने से कहते, उसने, मैंने, मैंने किया, उसने किया, उसने दिया, उसने पढ़ा, ये ने, तो कर्ता ने, समझ गए ना। हिंदी में उसको ने लगा कर कहते हैं, तो ने ये कर्ता। तो आज हमने देखा पहली विभक्ति को कर्ता विभक्ति भी कहते हैं, और रोल निश्चित करता है कि इसका क्या रोल है इस वाक्य में। कर्ता का रोल होगा तो कर्ता बताएंगे उसको, आप समझ गए। तो ये आप अच्छी तरह से उस पर प्रैक्टिस करिए कि कर कितने जो रोल में होता है ज्यादातर व्यक्ति, तो ये आठ ही रोल हो सकते हैं। उसमें पहले आएगा कर्ता का रोल, जो सब्जेक्ट हम जिसको इंग्लिश में कहते हैं उसको हम यहाँ पर संस्कृत में क्या कहेंगे, कर्ता कहेंगे। अब दूसरी बात आती है कर्म। भगवत गीता जिसके पूरे की पूरी उसी के ऊपर है, जो हमको कर्म की बात बताती है। सबसे पहले कर्म की शुरुआत भारत में हुई।
कर्म नाम ही भारत ने दिया है जगत को। तो इस कर्म की बात हम अगले सेशन में लेने वाले हैं, जिसको इंग्लिश में ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो ये, लेकिन संस्कृत का वो, ये संस्कृत का कर्म ये बहुत ही व्यापक है, इंग्लिश का वो ऑब्जेक्ट अलग है। तो ये मैं कल सिखाने वाला हूँ कि कर्ता, उसके बाद कर्म किसको कहते हैं, उसका वाक्य में किस तरह से प्रयोग करते हैं और किस तरह से हम उसको समझ सकते हैं, उसके रोल को। क्रियापद को अलग कर दे तो उसके बाद हम सीखने की, समझने की कोशिश करेंगे धीरे धीरे। तो अभी हमने वर्णमाला देख ली है पूरी, स्वर और व्यंजन देख लिए है, और उसको जो है वो हमने लिंग देख लिए है, वचन देख लिए है। इसमें किसी को कोई प्रश्न है तो शायद अगली बार से राजेश्वर जी बताएंगे, तो अगली बार से हम प्रश्नोत्तरी का शुरू करेंगे। राजेश्वर जी आप क्या कह रहे हैं? जी हेलो राजेश्वर जी। हाँ जी जी, आप क्या कह रहे हैं?
हाँ आचार्य जी। हाँ नहीं नहीं, वो क्वेश्चन आंसर्स क्या है ना, अभी लोग अलग अलग लेवल के हैं।
हाँ
एक कुछ लोग छोटे बच्चे भी हैं, कुछ लोग बहुत सीख के भी ज्वाइन हुए। तो एक पांच छह सेशन के बाद ही हम लोगों को एक दो बार सुनना है ये सेशन को, जो दो तीन बार सुनने से मैं भी खुद अब तो सेशन दो तीन बार सुन रहा हूँ, मैं भी जो है अभी सीख रहा हूँ।
जी जी
तो सेकंड टाइम सुनने से जो है मुझे समझ में आ, आ रहा है। तो प्रैक्टिस करना है, पढ़ना है, उसके बाद ही जो है तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछेंगे, इसलिए।
जी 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 हाँ हाँ नहीं, समझ गया। तो अभी हम ऐसा करेंगे, चार पांच सेशन आप पढ़िए पहले, और पढ़कर उसके बाद में जो जो, क्योंकि कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जो पढ़ने से ही सोल्व हो जाएगा आपका, क्योंकि वो नहीं पढ़े इसलिए क्वेश्चन होगा <laughs> तो वो पढ़कर फिर आप बताइए कुछ, तो उसके बाद मैं उसको आंसर करूंगा। तीन चार समय के बाद, तीन चार मतलब क्लास के बाद हम प्रश्नोत्तरी भी रखेंगे। और ऐसा जरूरी नहीं आप ही पूछेंगे, मैं भी आपको पूछूंगा, और आप भी घर पे तैयारी करिए, उसका अध्ययन करिए, क्योंकि हमारे यहाँ श्रुति में बताया है, उपनिषद में, तैत्तिरीय उपनिषद में बताया है, स्वाध्याय प्रवचनाभ्याम न प्रमदितव्यम। स्वाध्याय को आलस्य नहीं करना है, स्वाध्याय करना है, रोज ना रोज कुछ ना कुछ सीखना ही है। पुस्तक के साथ आपका संपर्क होना चाहिए, अच्छी पुस्तक। तो संस्कृत जैसी भाषा आपको सीखने को मिली है, तो वो तो मैं बताता हूँ, मैं कहता हूँ, और कभी कभी मैं हिस्ट्री की भी कुछ घटनाएं लेते जाऊंगा। तो संस्कृत सीखने के लिए बाहर से कितने लोगों ने कितना परिश्रम किया है, हम तो केवल सुनकर गाली देते उनको कि उसने ये किया, उसने ये किया, लेकिन एक दूसरा भी उसका स्वरूप है, वो भी जान लेना चाहिए। दारा शिकोह ने, दारा शिकोह औरंगजेब का भाई था, और दारा शिकोह ने जब पहली बार उपनिषद पढ़ा तो दारा शिकोह ने ठान लिया कि मैं संस्कृत पढ़ूंगा, और वो संस्कृत पढ़कर फोर्टी उपनिषदों का उसने ट्रांसलेशन किया है, फोर्टी उपनिषद का, फोर्टी उपनिषद का उसने ट्रांसलेशन किया है। तो औरंगजेब ने उसको काफिर कहा क्योंकि कुरान के छोड़कर वो और ग्रंथों को मान रहा था और उसकी हत्या करवा दी। दारा शिकोह चालीस उपनिषदों का ट्रांसलेशन कर सकता है यदि। एक ह्यूएन सांग आया था नालंदा विद्यापीठ में पढ़ने के लिए, वो प्रवासी भारतीय कहे जाए, हम प्रवासी एनआरआई को कहते हैं, प्रवासी भारतीय, लेकिन वो लोग चीन से यहाँ आए थे सीखने के लिए। वो बीस कैमल के ऊपर पुस्तक ले गया, इतनी ग्रंथ थी वेदों की संहिता, उसको बीस कैमल ले जाने के लिए लगे उसको। चाइना, वो चीन से आया था तो चीन में वो लेकर गया था, उसने भी बहुत सारे ग्रंथों का ट्रांसलेशन किया है। तो हमको तो अभी शुरुआत करनी है, तो हमको समय देना पड़ेगा, संस्कृति को समझनी है, केवल बातों से तो नहीं होगा, अपने बच्चों को सिखाना है यदि तो हमको पहले सीखना पड़ेगा, रुचि जगानी पड़ेगी, उसके बाद उसको सिखाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम उसकी महत्ता को समझे, गंभीरता को समझे, नहीं तो हमारे पास आज संस्कृत में मुझे दुख हो रहा है कि बहुत पढ़ाने वाले कम है। तो गुरुकुल जी के माध्यम से गुरु जी ने इतनी मेहनत करके तैयार किया है पूरा स्ट्रक्चर संस्कृति गुरुकुल का, तो हम उसका ज्यादा से ज्यादा लाभ ले। और संस्कृति आर्य गुरुकुलम नहीं किसी से कभी कोई स्वार्थ रखता था, नहीं अभी रख रहा है। राजेश्वर राव जी भी बहुत अच्छी सेवा कर रहे हैं, संपूर्ण स्वदेशी भी कर रहे हैं। तो आप ज्यादा से ज्यादा लोगों तक के मैसेज को पहुंचाए कि संस्कृत सीखे हम। एक बार उसको लॉजिकली सीखेंगे आप, दूसरे आपका संस्कृत के प्रति गौरव, मान, आदर बढ़ता जाएगा। तो आप धीरे धीरे देखते जाएंगे कि इतना सूक्ष्म है ये। तो ये अवश्य आप करिए, स्वाध्याय करिए रोज एक घंटा। आप निश्चित करिए कि मैं स्वाध्याय करूंगा रोज, और उससे आपके जीवन में परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। तो एक घंटा रोज स्वाध्याय का निकालना ही है। ये कम मतलब ये भारतीय संस्कृति में था ही पहले से, इतना भी काम क्यों ना हो, लेकिन एक घंटा तो स्वाध्याय में निकालना ही चाहिए। स्वाध्याय का कर का बहुत ही महत्व है। तो हम रोज नई नई बातें सीखते जाते हैं। और इसके लिए एक अवश्य आप संकल्प ले। क्या संकल्प लेंगे? व्यर्थ की बातों को जब तक आप छोड़ेंगे नहीं तो सार्थक बातें आप में आ नहीं पाएगी। तो व्यर्थ की बातें क्या है? वीडियोस देखना यूट्यूब के अलग अलग, टीवी में अलग अलग चैनल्स देखना, ऐसी बहुत सारी बातें, टोल टप्पे करना, दुकान कहीं पर बैठना, बाहर लोगों के साथ ऐसी ही फालतू बातें करना, ये जब तक छोड़ेंगे नहीं तब तक सार्थक बातें को हम अंदर नहीं जाने दे पाएंगे, नहीं जा सकती अंदर। तो व्यर्थ को छोड़ना है, सार्थक को यदि पाना है तो पहली शर्त यह है व्यर्थ को छोड़ना है। आप भी संकल्प ले कि अब से टीवी में नहीं देखूंगा, सीरियल नहीं देखूंगा जिसका कोई रिजल्ट नहीं, सीरियलों का, टीवी का कोई परिणाम, सीरियल में 99.99% सभी गलत आता है, सभी काल्पनिक होता है, वो जैसी है होती है वैसी वो होती नहीं है, जैसी वो करती है ऐसा करती नहीं है, पूरा कल्पना में होती है और वो हमारे में एडिक्शन होता है। तो ये सबसे खतरनाक एडिक्शन है। चाय कॉफी का तो ठीक है, उसको तो छोड़ भी सकते हैं और वो तो एक बार ले लिया तो चार पांच घंटे चल भी जाता है, लेकिन ये पूरे दिन माइंड में रहता है, ये एडिक्शन बहुत खराब है। इसलिए हम खास ये एडिक्शन की बात करते हैं। छोटे मोटे एडिक्शन तो छूट जाते हैं और एक बार ले लिया तो पांच घंटे तक याद नहीं आता है <laughs> लेकिन ये एडिक्शन खतरनाक है। एक बार सीरियल देख ली आपको पूरे के पूरे दिन वो माइंड में रहे, तो इसलिए ये एडिक्शन बहुत खतरनाक है, वो छोड़िए। और खास संस्कृत के भाषा जैसी दिव्य भाषा का स्मरण, उसके अनुसार ग्रंथों का पठन वो आप करिए, आपको निश्चित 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 लाभ होगा। इतना ही कहकर फिर से हम कभी संस्कृत की गरिमा का भी हम एक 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 वाक्य देखते जाएंगे, कुछ बातें देखते जाएंगे, ताकि संस्कृत भाषा के बारे में भी हमको पता चले कि अच्छा ये कितनी महान भाषा है। जी
आचार्य जी बस एक कुछ अनाउंसमेंट ही करना था।
जी
नेक्स्ट वेडनेसडे नौ बजे बुधवार को।
गुरुवार को आ, बुधवार को बुधवार को गुरुकुल शिक्षा के बारे में है, जिनको एडमिशन लेना है नहीं लेना है, गुरुकुल शिक्षा को समझना है, प्रयत्न करते हैं। गुरुकुल शिक्षा को सबसे पहले समझना आवश्यक होता है। लोगों के फोन आते हैं, क्या फोन आते हैं? मैं गुरुकुल करना चाहता हूँ। अच्छा, आ, आ, गुरु आचार्य है नहीं, अभी क्या है, गौशाला है, पच्चीस बीघा जमीन है मेरे पास, अच्छा स्ट्रक्चर है, बस गुरुकुल करना चाहता हूँ। मैंने कहा आपने क्या कहा पता है? वो बोले सब रेडी है, गुरुकुल करना है, सब रेडी है। तो मैंने कहा सब रेडी है? बोले कि सब रेडी है, जमीन है, पैसा है, स्ट्रक्चर है, सब कुछ है, बस गुरुकुल करना है। तो मैंने कहा कि आप ऐसी बात कर रहे हैं कि शादी करनी है? हाँ सब रेडी है। क्या क्या रेडी है? हॉल रख दिया है भाड़े से, कंफर्म हो गया है, वो, वो पक्का रख दिया है। अच्छा, और, और वो, वो महाराज जो विधि कराता है उसको भी बोल दिया है, वो भी पक्का है। वो जो फ्लावर हमको देता है वेंडर, उसको भी बोल दिया, वो फ्लावर देने को भी तैयार है। और जो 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 चाहिए, मतलब उसका पूरा आइसक्रीम की व्यवस्था है, वो मतलब व्यवस्था भोजन की कर दी है, सब कुछ। कन्या बाकी है, बस कन्या ढूंढ ले तो बस, तो उसको कन्या केवल बाकी है, बस इतना बाकी है आपको। तो कन्या बाकी हो तो शादी कितने परसेंट बाकी रह गई? नाइन्टी परसेंट।
उसी तरह से गुरुकुल का ये सब कुछ स्ट्रक्चर है वो दस परसेंट है, आचार्य नाइन्टी परसेंट। तो हम कहते हैं कि आचार्य वो तो बोले कोई भी दस हजार में दे दे, ऐसा वो ऐसा कह रहा है कि जैसे वो कोई आलू लेने जा रहा हो, इस तरह से कह रहा है कि कोई भी दस हजार में जाएगा। आचार्य की क्या गरिमा होती है, कब तैयार होते हैं। तो ऐसे बच्चों को आगे जाकर आचार्य तैयार करने हैं, गुरुकुल को समझाना है, गुरुकुल को समझना है। इसलिए सभी लोग करे गुरुकुल, लेकिन पहले समझे, पहला समझ का स्तर है, उसके बाद करने का स्तर। तो इसलिए हम गुरुकुल की शिक्षा व्यवस्था के बारे में हर बुधवार को एक सेशन लेते हैं और गुरुकुल के बारे में बताते हैं। आपके बच्चों को गुरुकुल पे भेजना है तो भी आप गुरुकुल को समझिए, नहीं भेजना है तो भी समझिए। तो ये पूरा का पूरा समझने का है। गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था कितनी महान थी, जिसमें भगवान ने अवतार लेकर भी गुरुकुल पास किया पढ़ने के लिए। खुद तो खुद की कृष्णा यूनिवर्सिटी बना सकते थे, लेकिन खुद की कृष्णा यूनिवर्सिटी कृष्ण ने नहीं बनाई। वो सांदीपनी ऋषि के आश्रम में ही, सांदीपनी के आश्रम में ही गए और उन्हीं के अंडर में वो पढ़ाई की। तो केवल लिखा नहीं, तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया बताया नहीं, जीकर दिखाया। और पावर, पोजीशन, पैसा जब हाथ में था तब उन्होंने ये सब छोड़कर ज्ञान के पास गए। और कृष्ण क्या दिखाते हैं कि खुद के पास जब पावर था, राज्य आ गया था कंस को मारकर, पैसा भी था, वो दोनों को छोड़कर वो नॉलेज के पास जाते हैं, ज्ञान के पास जाते हैं। बहुत बड़ी उम्र, पंद्रह वर्ष की शायद उम्र में वो गए थे। तो हम भी इस तरह से उनसे ये सीख लेकर भगवान से एक संकल्प करें कि हम संस्कृत कम से कम पढ़ेंगे और हम अच्छी तरह से तैयारी करके बालकों को सिखाएंगे। भले वो स्कूल में पढ़े, अभी कहीं पर भी पढ़े, कुछ भी पढ़े, हम उसको संस्कृत जरूर सिखाएंगे, ये मैं कहता हूं। और वो आप सिखा सकते हैं। मेरे भी वर्ग में उनको बिठाने को बोलिए और आप भी उसको सीख कर सिखाइए आगे बच्चों को। आगे जाकर घर घर गुरुकुल पर होगा, एक डोमेस्टिक गुरुकुल होगा, ऐसी हमारी संकल्पना है। सब संस्कृति आर्य गुरुकुलम में नहीं आ सकते हैं। और आ, हम क्या करेंगे, खगोल क्या है, भूगोल क्या है, संस्कृत क्या है, वैदिक गणित, वो सबका सेशन अभी लेने वाले हैं। बस आप उत्साह से प्रचार करिए तो राजेश्वर राव जी को, संपूर्ण स्वदेशी को ये लगेगा कि नहीं आप भी प्रयत्न कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं वीडियोस को, मैसेज को शेयर कर रहे हैं, तो ज्यादा लोग जुड़ेंगे तो एक शक्ति निर्माण होती है उससे, और वो भी बहुत ही उत्साह जगाती है सबको। तो आपको अपने आप में उत्साह जगाने के लिए शेयर करना आवश्यक है। राजेश्वर राव जी के लिए शेयर करना जरूरी नहीं, मेरे लिए बिल्कुल जरूरी नहीं है। मैं तो आप पांच लोग होंगे तो भी मुझे पता नहीं चलता इसमें कितने लोग देख रहे हैं मुझे, और भविष्य में कितने देखेंगे, वो सामने तो होता नहीं है, वो लोग मैनेज कर रहे हैं जूम को, तो मुझे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन लोगों को बहुत फर्क पड़ेगा और संस्कृत भाषा का सबसे ज्यादा प्रचार होगा।
तो इतना ही कहकर मैं अभी पूर्ण करता हूँ। बुधवार को गुरुकुल के विषय पे हम मिलेंगे, तो आगे हम गुरुकुल के विषय पे बात करते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, नया नया सीखते जाएंगे। धन्यवाद, नमस्कार।
और आचार्य जी वो जो है गुरुवार को नौ बजे हम लोग मिल रहे हैं फिर संस्कृत से, ये संस्कृत सीखने के लिए।
हाँ, गुरुवार को संस्कृत रात को नौ बजे, बुधवार को गुरुकुल रात को नौ बजे, फिर रविवार को तो होगा ही, वो अनाउंस कर देंगे।
और मेरा कुछ नंबर कैसे ग्रुप में जुड़ना है बोल के पूछ रहे हैं, मेरा नंबर लिखिए nine double four
हाँ, आप नंबर लिख लीजिए जी।
nine double four nine five nine six zero three nine. और एक विनती है ग्रुप मेंबर्स के लिए, कुछ ये जो है ये मेकाले सिस्टम नहीं है, जैसे वो असेंडिंग प्रोसेस में होता है, मैं गुरु से भी ज्यादा सीख सकता हूँ, वो ऐसा भावना से होता है। ये गुरुकुल शिक्षा है, इसमें डिसेंडिंग प्रोसेस है। जो ज्ञान जो है एज इट इज जो है वो अपौरुषेय बोलते हैं वेद शास्त्रों को, वो जो है आपको प्रामाणिक गुरु से शास्त्रों को ज्ञान आपको मिलता है। इसके लिए थोड़ा एटिकेट चाहिए। नौ बजे मतलब पांच मिनट पहले जुड़ना, और आ, मतलब आचार्य जी बोले थे तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन प्रश्नेन सेवया, तो वो जो सेवा भाव है वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को, आचार्य जी का एक ही विनती है, एक ही गुरुदक्षिणा हम लोग को एक्सपेक्ट करते हैं, दस लोगों को जुड़िए, ये संस्कृत लोग ग्रुप में पांच सौ लोग जुड़े हैं, तो उसमें जो है सब लोग मिलके जो है हम लोग आ, मतलब कभी भी ज्वाइन हो सकता हूँ, कभी भी, मतलब साढ़े आठ बजे नौ बजे क्लास स्टार्ट है तो साढ़े नौ बजे ज्वाइन होना, ये सब थोड़ा तो एटिकेट।
प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। <laughs> जी।
मेकाले एजुकेशन सिस्टम तो पूरा भारत को रेजिडेंट नॉन इंडियंस तो बनाया ही है, लेकिन कम से कम अभी गुरुकुल सिस्टम के पास आ रहे हैं तो आचार्य जी को हम लोग अप्रोच कर रहे हैं, तो थोड़ा सेवा भाव, थोड़ा ग्रेटिट्यूड, थोड़ा जो है डिसिप्लिन, पंक्चुअलिटी, ये होके जो है मिलके जो है हम लोग फिर भारत को विश्वगुरु बना सकते हैं। नहीं तो हम सब लोग अलग अलग जगह गड्ढा खोदेंगे, पानी नहीं निकलेगा, तो भारत जो है ऐसे ही ऐसे ही रह जाएगा।
<laughs>
तो मिलेंगे प्लीज, हम लोग बुधवार को मिलेंगे रात को नौ बजे आचार्य जी से हम लोग। बहुत बहुत धन्यवाद।